Welcome to my channel geography with Usha ma'am. आज का अपना टॉपिक है जो सारे बच्चे पूरे साल भर इंतज़ार करते हैं कि मैम आप इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो बनाइए, तो आज वो ही है इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो। तो एक तो मैं ये बोलना चाहूँगी, अगर मेरे को डायरेक्टली कई बच्चे बोलते हैं टू द पॉइंट, जो बाहर के बच्चे होते हैं, तो बेटा ऐसा है टू द पॉइंट करना होता है तो मैं ऐसे ही दस क्वेश्चन डाल देती और उसमें एक मिनट के लिए वो वीडियो डाल देती, लेकिन हमें तीनों बच्चों को कवर करना है, जो अस्सी परसेंट लेके आते हैं वो भी, जो साठ लेके आते हैं वो भी, और जो पास नहीं होते वो भी, ठीक है। तो उसमें मैंने मेरे को समझाना होता है, ये जो दस क्वेश्चन है इसमें से भी दो चार क्वेश्चन मैं निकाल देती हूँ कि ज़्यादा आने की संभावना कौन सी है। और एक दूसरी बात है कि मेरे को पता नहीं चलता, जैसे अपने सिलेबस सेम है, एक तो सी बी यू का और एम डी यू का सिलेबस सेम है, और मेरे को पता नहीं अपने भाई सी डी यू का भी है, कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी का है या नहीं है, वो बच्चे भी कमेंट करते हैं, तो आप देख लेना बेटा कि इंडियन Geography में यही टॉपिक हैं क्या सारे के सारे। तो मैं खाली सी बी यू और एम डी यू के लिए बनाती हूँ वैसे तो, और एम डी यू में अगर अभी पता नहीं मेरे को कि exam हो चुका है या नहीं हो चुका, अगर आपको वीडियो पहले चाहिए होता है तो बेटा आप कमेंट में डाल दिया करो, क्योंकि हमारे तो अभी डेट शीट ही नहीं आई है बच्चों की, इसलिए मैं लेट हो गई अब की बार बनाने में, अभी तो डेट शीट ही नहीं आई है, तो मैं सी बी यू के अकॉर्डिंग बना रही हूँ। और एम डी यू के भी अगर बचा हुआ है तो वो बच्चे भी देख सकते हैं, सेम है सिलेबस। और एक वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं सभी को यही चाहूँगी कि आप सारे के सारे दस पंद्रह मिनट की वीडियो है, इसको आप तसल्ली से आराम से देखो, बहुत सारी इंफॉर्मेटिव चीज़ें मैं बताऊंगी इसमें। ये नहीं है कि हाँ भाई क्वेश्चन आ गए और क्वेश्चन आगे स्क्रीनशॉट मार लो और इसको पढ़ना शुरू कर दो, क्योंकि ये कंबाइन है, आपका सी बी यू के अलग हैं और आपके एम डी यू के अलग हैं। तो कुछ टॉपिक कुछ मैं बताऊंगी आपके एम डी यू के और कुछ सी बी यू के, तो ये ध्यान से देखना है दोनों बच्चों को जो सी बी यू और एम डी यू में है। तो अपन स्टार्ट कर लेते हैं। देखो आपका जो पहला है, आपकी जो यूनिट फर्स्ट है उसमें हमने कवर किया, क्योंकि आपकी फर्स्ट यूनिट लॉन्ग है, उसमें सात क्वेश्चन, सात लेसन है, ठीक है। तो सात में से आपको जो फर्स्ट तीन आपको अच्छे लगे लेसन तो वो कर लेना, और लास्ट के तीन लगे तो वो कर लेना। मैंने दोनों ही बना दिए हैं। तो अगर जिन बच्चों को पहला स्टार्ट है तो उसमें देखो ये तीन क्वेश्चन है, इसमें से एक आराम से आपके आ जाएगा। पहला है भारत की स्थिति और विस्तार का वर्णन कीजिए और दक्षिण पूर्वी तथा दक्षिण एशिया के संदर्भ में इसकी स्थिति स्पष्ट कीजिए। दूसरा है आपका भारत में अपवाह तंत्रों का वर्गीकरण कीजिए तथा भारत में अपवाह तंत्रों के विकास का संक्षिप्त में वर्णन कीजिए। ये तीसरा इम्पोर्टेंट है, इनमें से देखो फर्स्ट इम्पोर्टेंट है और तीसरा इम्पोर्टेंट है। तीसरा आपने जो सी बी यू के बच्चे हैं उसमें आया था हिमालय का पार्ट, और जो एम डी यू के बच्चे हैं उनमें यही क्वेश्चन आया था सेम कि भारत को मुख्य धरातलीय विभागों में विभक्त कीजिए तथा किसी एक धरातलीय प्रदेश का विस्तृत वर्णन कीजिए। तो इसमें कभी किसी का भी मांग लेते हैं या फिर लिख देते हैं। जैसे हमारे सिविलियो में आया था कि हिमालय का वर्णन बताया था, तो अपने हिमालय का नहीं आएगा तो अब की बार आप मैदानों का कर सकते हो इसमें, ठीक है। जो आपका उत्तर भारत का जो मैदानी भाग है उसका वर्णन कर सकते हो, या फिर आपके ये भी आ सकता है किसी एक का, तो जो भी डिवाइडेशन है आपका तो उसमें से कोई एक आप कर सकते हो हिमालय का, या फिर आप जो आपके उत्तर भारत का जो मैदान है उसका कर सकते हो, ठीक है। और जिन बच्चों को ये हार्ड लगते हैं, क्योंकि जिन बच्चों ने क्लास ली है उनके लिए तो बेटर है, समझ में आई होंगी ये सारी चीज़ें, लेकिन क्लास नहीं ली या फिर कोई प्राइवेट दे रहे हैं तो उनको ये दिक्कत आएगी, ये क्वेश्चन याद नहीं होंगे। तो उनके लिए मैंने फर्स्ट ही यूनिट में जो लास्ट लेसन है वो बिल्कुल ईजी है वो बनाए हैं, ठीक है। तो इजी में आपका सबसे पहला है देखो मानसून। ये देखो ध्यान रखना, जो यूनिट फर्स्ट है ना इसमें छः क्वेश्चन नहीं करनी है बेटा, तीन क्वेश्चन करने हैं, चाहे तो ये तीन क्वेश्चन कर लो लास्ट वाले, और चाहे फर्स्ट वाले तीन क्वेश्चन कर लो, इनमें से आराम से एक एक क्वेश्चन आपका exam में आ जाएगा। तो देखो मानसून पवनें क्या होती हैं, अरब सागर और बंगाल की खाड़ी की मानसून पवनों का सविस्तार वर्णन कीजिए। तो इसमें देखो सविस्तार आ गया, ये मत सोचना कि अरब सागर और बंगाल की खाड़ी का ही कुछ थोड़ा बहुत करना है, सविस्तार का मतलब पूरा ही करना है इसमें। तो ये एक लॉन्ग क्वेश्चन बनता है, छोटा नहीं बनता, ठीक है। दूसरा है मृदा क्या है, भारत में पाई जाने वाली प्रमुख मिट्टियों का विवरण दीजिए और मानचित्र की सहायता से अपने उत्तर को स्पष्ट कीजिए। तीसरा है आपका भारत में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के वनों का उल्लेख कीजिए। तो अपनी सीबीएलयू में आया था, मृदा से रिलेटेड आया था, मृदा संरक्षण का पिछली बार, तो मे भी हो सकता है दो नंबर ना, ना आके आपका क्वेश्चन नंबर एक और क्वेश्चन नंबर तीन आ जाए, तो ये ज़्यादा आने की संभावना है इन तीनों में से भी। अपन दूसरी यूनिट करते हैं तो दूसरे में देखो जनसंख्या के वितरण और जनसंख्या के घनत्व में क्या अंतर है और भारत में जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों का वर्णन कीजिए, ठीक है। और ये जो क्वेश्चन नंबर पाँच मैंने डाला है स्पेशल जो एमडीयू के बच्चे हैं उनके, हमारे ध्यान रखना जो अपने सीबीएलयू के बच्चे हैं उनमें ग्रामीण बस्तियों वाला जो चैप्टर है वो अब नहीं है, पहले हुआ करता था, अब सिलेबस चेंज हो गया तो ये अपने है नहीं। तो जो अपने सीबीएलयू के बच्चे हैं उनको ये ग्रामीण बस्तियों वाला नहीं करना है, ग्रामीण बस्तियों वाला करना है एमडीयू वाले बच्चों को, ठीक है। देखो ग्रामीण बस्तियाँ क्या होती हैं, ग्रामीण बस्तियों के विभिन्न प्रकार एवं उनके प्रतिरूपों की विवेचना दीजिए, ये करना है एमडीयू को। और अपने जो सीबीएलयू के बच्चे हैं उनको चार और छः लेसन करना है, इन दोनों में से एक क्वेश्चन आपके आ जाएगा। तो मैं आपको ये बताती हूँ, इनमें भी जो आपका लेसन नंबर ये जनसंख्या का डा-, डाटा बहुत ज़्यादा है, इसमें पाँच छः क्वेश्चन बनते हैं और पाँच छः में भी सारे आपके सारे राज्य वाइज डाटा याद करने पड़ेंगे, तो ये बच्चों को बहुत क्या लगता है, थोड़ा सा हार्ड लगता है। तो इससे बेटर आप एक ही लेसन है और एक ही लेसन भी आपका कौन सा है, सिर्फ एक लेसन आपका प्रवास का छोटा सा आपका चैप्टर है, दो पेज मुश्किल से होंगे, तो ये कैसे भी घुमा फिरा के आ सकता है। प्रवास का हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा, क्योंकि आपकी यूनिट दो में दो ही लेसन है। एक तो जनसंख्या का डेटा है, जनसंख्या के डेटा वाले में आपके पाँच छः लेसन याद करने पड़ेंगे आपको, और दूसरा है आपका प्रवास का, ठीक है। और जो एमडीयू के बच्चे उसमें एक और जोड़ दिया है ग्रामीण बस्तियों का, ये तीन लेसन है। तो तीन में से अगर एमडीयू भी डेटा ये नहीं करना चाहते एमडीयू वाले बच्चे, तो आप ग्रामीण बस्तियाँ कीजिए और प्रवास का कीजिए, बिल्कुल ईजी है। पाँचवीं छठी का बच्चा होगा वो भी आराम ईजी इस, इसको समझ लेगा और कर लेगा, ठीक है। तो आपको जो सीबीएलयू के, अपने सीबीएलयू के बच्चे हैं वो प्रवास वाला अच्छे से करें, बहुत बढ़िया तरीके से। और इसमें जो भी चार्ट बनते हैं, डायग्राम, Geography का पेपर है, बगैर डायग्राम के सारी चीज़ें अधूरी होती हैं, तो सारे के सारे जो एमडीयू के हों या सीबीएलयू के हों बच्चे, सारे बच्चे विद डायग्राम बनाना अपना जो भी आपको क्वेश्चन आता है वो डायग्राम के साथ दर्शाना है, ताकि अच्छे नंबर आए आपके। तीसरी यूनिट पे चलते हैं, तो ये सीबीएलयू ओनली सीबीएलयू वाले करेंगे तीसरी यूनिट, ठीक है। एमडीयू वालों के लिए मैं बताती हूँ। देखो, भारत में पेट्रोलियम संसाधनों पर टिप्पणी लिखे, ये आ सकता है। दूसरा, आपके भारतीय कृषि की समस्याएँ और विशेषताओं पर संक्षिप्त नोट लिखिए, ये आपको आ सकता है। और तीसरा क्या है आपका, जल विद्युत या नाभिकीय ऊर्जा संसाधन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ये थोड़े से आपको एमडीयू को क्यों नहीं इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसमें से बहुत सारे हमारे चार पाँच लेसन निकाल दिए और जो एमडीयू में हैं और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे वो आ चुके, सीबीएलयू में आ चुके हैं। इम्पोर्टेंट थे आपके, कोयला का इम्पोर्टेंट था, हरित क्रांति का इम्पोर्टेंट था, तो वो आ चुके हैं। अब एमडीयू को क्या करना है, एमडीयू वाले जो बच्चे हैं उनको करना है, एक तो कोयले वाला करना है, कोयले के प्रकार और सारे के सारे राज्यवार वितरण है ना उसका, सारा कोयले वाला करना है और हरित क्रांति का करना है। और तीसरा एक और है आपका लोहा अयस्क, ठीक है, लोहे अयस्क वाला, ये इम्पोर्टेंट है। हमारे ये आ चुके हैं सीबीएलयू में, इसलिए मैंने ये कवर नहीं किए, मैंने सीबीएलयू में ये कवर किए। सीबीएलयू वाले बच्चे ये आठ, सात, आठ और नौ पढ़ेंगे, लेकिन जो आपके एमडीयू वाले बच्चे हैं वो कौन सा करेंगे, कोयले का करेंगे, लोहा अयस्क के करेंगे और हरित क्रांति का, ये तीन लेसन करेंगे यूनिट तीन में, ठीक है। इसके बाद में आ जाती है आपकी यूनिट चार। देखो, लोहा अयस्क अलग चीज़ होती है और लोहा इस्पात अलग चीज़ होती है, ये ध्यान रखें बच्चे कई बार कंफ्यूज होता है हो जाते हैं कि इधर ये यूनिट चार में आपका लोहा इस्पात है, यानी आपका आयरन और स्टील का, ठीक है, और लोहा अयस्क आपका अलग होता है जो कच्चा लोहा बोला जाता है। तो ये आपकी यूनिट चार में भारत में लोहा इस्पात उद्योग की प्रगति की समीक्षा कीजिए और इन तत्वों की विवेचना कीजिए जिन्होंने इसके स्थानीयकरण को प्रभावित किया है। इसके बाद में भारत में सूती वस्त्र उद्योग की संक्षिप्त समीक्षा कीजिए, भारत में सूती वस्त्र उद्योग की संक्षिप्त समीक्षा कीजिए, ये सीबीएलयू को करना है, ठीक है। और एमडीयू में ये पिछली बार आ चुका है, तो सूती वस्त्र की जगह एमडीयू में क्या करना है आपको, एक तो कपास का इम्पोर्टेंट है, दूसरा आपका गेहूँ का इम्पोर्टेंट है, तो कपास और गेहूँ वाले में से कर लेना, सूती वस्त्र आपका आ चुका है।
ठीक है। और तीसरा है आपके भारत के आर्थिक विकास में रेल और सड़कों का विकसित होना अति आवश्यक है, इस पर इस कथन की पुष्टि कीजिए। ठीक है, परिवहन संचार में स्थल का यहाँ केवल सीबीयू में सड़क परिवहन है और रेल परिवहन है, ये दो ही हैं। और जो आपके एमडीयू के बच्चे हैं उसमें इसके साथ दो चीज़ें और हैं आपकी, एक तो जल परिवहन हो गया, एक वायु परिवहन, ये दो और ऐड है। तो आपको वायु और जल वाला आपने देख लेना है। वायु इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, रेल और सड़क इम्पोर्टेंट है, साथ में आपका जल का ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो जल का आपके आ सकता है, जल का इम्पोर्टेंट है। और सूती वस्त्र की जगह आप लोगों को क्या करना है, आपको करना है गेहूँ का और कपास का। और ये बच्चे हम सी के लिए हैं ही चार तीन क्वेश्चन आपके, एक तो लोहा इस्पात का कर लेना है, सूती वस्त्र का कर लेना है, और आपके हैं ही दो, ठीक है। इनमें से दोनों, इन तीन क्वेश्चन में से आपके दो भी आ सकते हैं और एक तो आएगा ही आएगा सौ परसेंट इन तीनों में से। तो ये आपके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो जो बच्चे ये सोचे कि मेरी तो तैयारी नहीं है, मैंने तो पढ़ाई नहीं है, वो बच्चे भी आराम से पास हो सकते हैं। दो दिन पढ़ के भी पास हो सकते हो आप, इतनी बड़ी कोई चीज़ नहीं है Geography में, कोई ज़्यादा ऐसा नहीं है, नंबर ही तो कम आएंगे लेकिन पास तो हो गए। कई बच्चे आस ही छोड़ देते हैं कि नहीं मैम अभी तो तैयारी नहीं हुई, कब मैंने तो उठा के बुक उठा के ही नहीं देखी। तो कोई बात नहीं है बेटा, ये आप आराम से इजीली आप तैयारी करो। इसमें से भी देखो दस क्वेश्चन है, इसमें से भी मैंने बहुत कम कर दिए कि ये ज़्यादा चांसेस हैं आने की और ये कम है। तो ये सात आठ क्वेश्चन भी आप अच्छे से याद कर लोगे तो पास होने लायक आराम से हो जाएगा आपका, ठीक है, ओके।